नमस्ते, मैं हूं देव, आपका म्यूजिक इंस्ट्रक्टर। मेरे इंस्टीट्यूट में जब भी कोई स्टूडेंट mixing स्टार्ट करने लगता है तो उनकी क्या-क्या गलतियां होती हैं, उन्हीं गलतियों को इस lecture में हम एड्रेस करने वाले हैं। ये lecture FL studio, Ableton, Logic Pro या स्टूडियो वन का नहीं है। ये कोर mixing स्टार्ट कैसे करते हैं, मेरी पर्सनली approach क्या होती है mixing स्टार्ट करते हुए, ये इस चीज़ का lecture है। और ये सेम टेक्निक्स आपका जो भी DAW है जिस पर भी आप mixing करते हैं, मास्टरिंग करते हैं, उसके ऊपर सेम एग्जैक्टली आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर मेरे पास एक सॉन्ग की मल्टी ट्रैक्स यहाँ पर दिख रहे हैं। वैसे यहाँ पर चाहे स्टेम्स लिखा है, आपको मालूम होना चाहिए कि स्टेम्स और मल्टी ट्रैक में क्या डिफरेंस होता है। मल्टी ट्रैक्स क्या है कि आपने सोलो कर करके किक अलग निकाल लिया, स्नेयर अलग निकाल लिया, क्लैप, हैट वो सब अलग से एक्सपोर्ट कर लिए। स्टेम क्या है, जब आप बसेस निकालते हैं कि ड्रम बस पूरी की पूरी निकाल दी जिसमें किक, स्नेयर सब कुछ है, उसे स्टेम बोलते हैं। पर चलिए यहाँ पर लिख दिया होगा। अब यहाँ पर मैं इस सबको जल्दी से सिलेक्ट करता हूँ और मैं DAW में ले जाता हूँ। मैं अगेन बताना चाहूँगा कि FL studio का lecture नहीं है, यहाँ पर मैं सॉफ्टवेयर के किसी भी पर्टिकुलर प्लगइन की बात नहीं करने वाला। मैं mixing में मेरी approach क्या है मैं उस पर बात करने वाला हूँ। अब सबसे पहले मैं देखूंगा कि यहाँ पर ठीक है, मेरा पूरे का पूरा यहाँ पर प्रोजेक्ट यहाँ पर खुल गया है। मैं सबसे लाउडेस्ट सेक्शन पर एक बार जाना चाहूँगा। I think वो ये हो सकता है क्योंकि यहाँ पर मुझे ड्रम्स भी दिख रहे हैं, मुझे किक, स्नेयर और वोकल भी ऑलमोस्ट आसपास ही दिख रहे हैं। नाइस, बहुत बढ़िया। अब सबसे पहले मैं आपको ये चीज़ बता दूं, आप देख सकते हैं कि मेरी जो प्रोड्यूस्ड फाइल ही है वो ज़ीरो से नीचे है, यानी कि प्रोडक्शन के दौरान ही आप अच्छा एक डिसेंट हेडरूम मेंटेन करने की कोशिश करेंगे। आप ये नहीं करेंगे कि आप किक अंदर लेकर आए, स्नेयर अंदर लाए और आपने प्रोडक्शन स्टार्ट कर दी। तो सबसे पहले मैं अपने स्टूडेंट्स को हमेशा यही बताता हूँ, जैसे ही आप एक किक ड्रैग एंड ड्रॉप करते हैं अपने सॉफ्टवेयर के अंदर, उसी समय minus eight, minus nine at least इतना आप उसे लेवल को कम कर दीजिए। उसका रीज़न क्या है, आपके पूरे सॉन्ग का लाउडेस्ट पार्ट क्या है आपको भी मालूम है, किक होगा या स्नेयर होगा जो हाईएस्ट ट्रांजिएंट होने वाले हैं, राइट। अगर मैंने उनको माइनस एट, माइनस नाइन कर दिया तो किक के आसपास ही हम बाकी सॉन्ग को बुनते हैं, राइट। अब मान लीजिए आपने किक डाउन की तो आप कहेंगे कि वो पंच नहीं आ रहा जो पहले मुझे किक में आ रहा था। कोई बात नहीं, वॉल्यूम बढ़ा लीजिए अपने ऑडियो इंटरफेस से या कंप्यूटर से, सो that आपको लगे कि किक का लेवल वहीं पर है, लेकिन एक्चुअली वो ज़ीरो से काफ़ी नीचे होना चाहिए। एक बार वो ज़ीरो को टच होने लग गया और एक बार वो उसका पीक जो है ज़ीरो को क्रॉस कर गई तो वहाँ पर क्लिपिंग इंट्रोड्यूस हो जाएगी। वो बहुत सटल डिस्टॉर्शन होगी। काम करते समय, प्रोडक्शन करते समय आपको वो डिस्टॉर्शन पसंद आने लगेगी और आपका ध्यान नहीं जाएगा कि आपके सैंपल्स को जो सोनिक डिफरेंस आपके सैंपल में आ चुका है उसके बाद आप चाहे mixing के लिए किसी और को भी भेजेंगे, उसने डेफिनेटली उसका लेवल वापस डाउन करना है। जैसे ही वो लेवल को डाउन करेगा, अगेन जो टॉप एंड की गोलाई है वो फिर से मेंटेन हो जाएगी और आपको उसकी mixing पसंद नहीं आएगी। आपके साथ ये जनरली होता भी होगा, आप mixing इंजीनियर को भेजते हैं और फिर आप कहते हैं नहीं, जो मैंने पहले स्क्रैच बनाया था या पहले डमी बनाई थी उसमें ज़्यादा पंच था, उसके ड्रम्स ज़्यादा पावरफुल थे, आपने काफ़ी सॉफ्ट कर दिए। उसने टेक्निकली सॉफ्ट नहीं किया, उसने सिर्फ लेवल डाउन किया। लेवल डाउन करने से वही जो डिस्टॉर्शन थी वो चले गई, राइट। तो प्रोडक्शन के दौरान ही एक डिसेंट हेडरूम आप मेंटेन करके रखें। अब यहाँ पर मैं जाता हूँ और सबको मैं डबल क्लिक करता हूँ और मैं यहाँ से जाता हूँ कंट्रोल एल, एफ एल स्टूडियो के अंदर इस तरह से होता है, लॉजिक प्रो के अंदर बाय डिफॉल्ट ही वो कनेक्ट हो जाता है मेरे मिक्सर के साथ। मैं यहाँ पर कंट्रोल प्रेस करूँगा और सबको सिलेक्ट कर लूँगा। अगर आप लॉजिक प्रो यूज़ कर रहे हैं तो शिफ्ट प्रेस करने से ये हो जाएगा। मैंने सभी के सभी ट्रैक्स जितने भी हैं सभी चैनल को मैंने पकड़ा और यहाँ से मैं minus six, minus seven, minus eight कहीं भी एक रैंडम नंबर पर मैं ले जाऊँगा। आप हमेशा ये देखेंगे माइनस सिक्स हर जगह आपको नज़र आता है, वो कोई गोल्ड स्टैंडर्ड नहीं है, पर हाँ एक आइडिया के लिए इंडस्ट्री ने हमने बना रखा है कि ठीक है माइनस सिक्स करके भेज दीजिएगा, सो that हम एक आइडिया लेकर चलते हैं कि अगर माइनस सिक्स उसने कम किया है तो हमें छः पाँच अप्रॉक्सीमेटली इतना तो हेडरूम मिल जाएगा फाइनल मास्टरिंग के दौरान, राइट। चलिए मैंने इसको ओवरऑल कम कर दिया। अब 6.7, ठीक है, किसी रैंडम नंबर पे मैंने डाउन कर दिया। मैं अपनी पर्सनल approach आपको बता रहा हूँ। जैसे ही मैंने सभी के सभी डाउन किए, अब देखते हैं कि मेरा लेवल कहाँ पहुंचा है। ठीक है, माइनस नाइन, माइनस एट अप्रॉक्सीमेटली यहाँ तक वो पहुंच गया, फेयर इनफ। अब यहाँ पर मैं सबसे पहले जाऊंगा मेरी किक की तरफ, मेरे स्नेयर की तरफ, मेरे ड्रम्स की तरफ और वोकल की तरफ। ये approach बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। अपना ऑडियो इंटरफेस से वॉल्यूम बहुत कम कर लीजिए, बहुत कम। बहुत वॉल्यूम कम करने के बाद आपको अपफ्रंट क्या सुनने चाहिए, मेरे ड्रम्स सुनने चाहिए और मेरे वोकल सुनने चाहिए, राइट। ये पहली चीज़ हमेशा याद रखिएगा। दूसरी चीज़, जब आपने वॉल्यूम बहुत कम कर दिया है, आपको ड्रम्स और वोकल ही आपको सुन रहे हैं, तब जो मेरे वोकल हैं वो मेरे ड्रम्स के साथ क्लैश ना कर रहे हों, मेरे ड्रम्स जो हैं वो मेरे वोकल को ओवरपावर ना कर रहे हों, राइट। तो बहुत कम वॉल्यूम पे ये दो चीज़ें आपको हमेशा याद रखनी है। चलते हैं मेरे वोकल की तरफ। I think ये या ये होने चाहिए, पर मैं अभी ज़्यादा चला भी नहीं पाऊंगा क्योंकि ये सॉन्ग अभी अनरिलीज्ड है।
ਬੋਲਦਾ ਏ ਕਿ ਬੋਲਦਾ ਏ ਕਿੱਥੇ ਸਕਸੈਸ ਬੋਲਦਾ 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 ਏ ਕਿੱਥੇ ਸਕ ਬੋਲਦਾ ਏ।
ठीक है, मैंने एक आइडिया से सबसे पहले वोकल लिया और उसको हल्का सा फ्रंट कर दिया। याद रखिएगा मेन इशू क्या होता है, हम सभी के सभी जो ट्रैक्स हैं उसे डाउन नहीं करते, और वोकल, किक और बाकी इंस्ट्रूमेंट काफ़ी आसपास चल रहे होते हैं। फिर मेरा आर्टिस्ट या सिंगर क्या बोलता है कि वोकल क्लीन नहीं आ रहे, तो मैं क्या करता हूँ, वोकल को उठाना शुरू कर देता हूँ। पहले ही हेडरूम नहीं है, मैंने कुछ नीचे भी नहीं किया था, वोकल ऊपर करता हूँ, डिस्टॉर्शन और आनी शुरू कर देती है। फिर आपको लगता है चलो मैं कुछ ड्रम या कुछ म्यूज़िक को डाउन कर देता हूँ। जब आप उसे डाउन करने लगते हैं तो फिर वो फील चले जाती है, क्योंकि नहीं पहले अच्छा लग रहा था, अब तो वाइब ही चले गई है। इसलिए जहाँ मेरा सॉन्ग है एग्जैक्टली वैसा ही रहे, इसीलिए सबको सिलेक्ट करके मैंने ओवरऑल डाउन कर दिया। बहुत ही कारगर, बहुत ही ज़रूरी ये टेक्निक है, राइट। इसके बाद मैं जाता हूँ मेरे ड्रम्स की तरफ, थोड़ा आगे ले जाते हैं। ये मेरा रिदम सेक्शन है, यहाँ से मैं जाता हूँ किक की तरफ, मेरी स्नेयर किधर है, ठीक है। काफ़ी कम वॉल्यूम करने के बाद मैंने देखा कि मेरा म्यूज़िक जो है उसका ठीक ठाक एक बैलेंस आ रहा है। मेरा किक, मेरे ड्रम मेरे अप फ्रंट हैं, मेरी वोकल अप फ्रंट पे आ चुकी है। बहुत कम वॉल्यूम में अगर कर दूं तो मुझे सब कुछ बैलेंस्ड सुनाई देने लगेगा। दूसरी चीज़, जब भी आप mixing कर रहे हैं बहुत लाउड वॉल्यूम ना रखें। बहुत ज़्यादा वॉल्यूम लाउड करने से क्या होगा, आपका जो वूफर है बहुत अच्छी बेस सुनाने लग जाएगा और आप उसके ही स्विंग में आने लग जाएंगे। आप गाने को एंजॉय करने लगेंगे एज एन ऑडियंस। एक इंजीनियर की तरह आप उस मिक्स को अप्रोच नहीं कर पाएंगे। इसलिए ठीक ठाक वॉल्यूम रखना बहुत ज़्यादा आवश्यक है, सो that आपको पता लग सके एक एक ट्रैक के बारे में कि कहीं कोई एक ट्रैक दूसरे को मास्क तो नहीं कर रहा, आ, कोई और इशू तो नहीं आ रहे हैं, कोई डिस्टॉर्शन तो नहीं आ रहे हैं। साथ साथ आप मोनो करके मेरा फाइनल सिग्नल फेज भी चेक करते रहेंगे। अब यहाँ पर जैसे ही मैंने फेज की बात की है, मैं आपको बता दूं मेरे ड्रम्स और वोकल इन्हें छोड़कर जो मेरा सिर्फ हार्मनी सेक्शन है, बेस भी छोड़ दीजिए, सिर्फ म्यूजिक वाला सेक्शन जो है, कहीं पर आपने कॉर्ड ली होगी, कहीं पर आपने मेलोडी ली होगी, दो तीन लेक्चर ट्रैक्स ही होंगे, दो तीन चार जितने भी, वहाँ जाइए, मोनो कीजिए उन पर्टिकुलर ट्रैक्स को और सुनिए क्या उनमें कोई फेज़ इशू है। अगर उनमें कोई फेज़ इशू है तो आप इन फेज़ जैसा कोई प्लगइन लेंगे और ट्राई करेंगे मैक्सिमम कितना मैं उसमें से फेज़ रिमूव कर सकता हूँ। अगर आपको आइडिया नहीं है तो सर्च करेंगे फेज़ Dev Next Level, आपके सामने ये lecture आ जाएगा जिससे बहुत ईजीली आपको समझ आ जाएगा। फेज़ रिमूव हो गए, बहुत अच्छी बात है। फाइनली मैं ओवरऑल सबकी तरफ आया। अब धीरे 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 मैं सबसे पहले वोकल के ऊपर इफेक्ट्स लगाने स्टार्ट करूंगा। वोकल mixing हम पहले ही जानते हैं। कहाँ गए मेरे वोकल, एक बार फिर से देखते हैं।
ਮੀਂਹ ਵਾਂਗੂ ਭਰਿਆ ਓ ਮੀਂਹ ਵਾਂਗੂ ਮੀਂਹ
मैं यहाँ गया, जल्दी से मैं जाऊँगा, वही मेरा ई क्यू, उसका लो काटेंगे, ठीक है, हमें मालूम है कि वहाँ रूम नॉइज़ होती है, और ठीक है, थोड़े से हाइज, थोड़ा सा सब्ट्रैक्टिव ई क्यू करूँगा, जो भी मेरे को कोई रेजोनेंसेस फील होंगी। उसके बाद फिर ई क्यू ले लेते हैं, एडिटिव ई क्यू कर देते हैं, उससे पहले ऑटो ट्यून लग जाता है, कंप्रेशन लग जाता है, डायनामिक रेंज के लिए थोड़ी सैचुरेशन दे देंगे, हार्मोनिक्स कंटेंट ऐड करने के लिए। साथ में मेरी दो तीन सेंड्स होंगी जिसके अंदर रिवर्ब होगी, डिले होगी। फेयर इनफ, आपको ऑलरेडी वो चीज़ बार बार प्रैक्टिस करके आइडिया लग चुका है। अगर आप रेगुलर बेसिस पर mixing करते हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा एक टेम्पलेट बना लीजिए अपनी approach के हिसाब से, अपने टेस्ट के हिसाब से। उससे क्या होगा, आपने वोकल उठा के सीधा ही उस ट्रैक में रखे, सीधा ही जहां पर आपने पहले से ही वो बसेस, वो सेंड्स आपने अरेंज करके रखी थी, वो प्लगइन्स पहले से ही अरेंज करके रखे हुए थे। फॉर एग्जांपल मैं इस वोकल पे जाता हूँ, मैं राइट क्लिक करता हूँ, राइट क्लिक करके मैं यहाँ से जाता हूँ फाइल की तरफ, और यहाँ पर आप देखेंगे बहुत सारे यहाँ पर कुछ नज़र आ रहे हैं, जिनमें से गाली वाला रैप मेरा एक सॉन्ग था, उसकी मास्टर चेन यहाँ पर काफ़ी अच्छी मुझे लगी थी, मैंने उसे सेव कर ली थी, राइट। यहाँ पर और है, आम, देखते हैं, राम मेरा एक सॉन्ग है, उसकी मास्टर चेन यहाँ पर रखी हुई है। तो इस तरह से कोई भी आपने अलग अलग चेन्स बना के रखी होंगी। वैसे मास्टर चेन है, पर मान लीजिए आपने वोकल चेन बनाकर रखी होती तो क्या होता। मैं इस पर क्लिक करूँगा। अब मुझे एग्जैक्टली याद नहीं कि क्या मैंने यही मास्टरिंग चेन रखी होगी, लेकिन एक बार मैं इसके ऊपर फाइनलाइज तो किया होगा तभी इसको सेव कर दी, बाद में शायद चेंज कर दी हो, वो और बात है। मैं इसको रिमूव करना चाहूँगा, राइट क्लिक यहाँ से करते हैं और वापस से मैं reset selected track to default, जी हाँ मैं हटाना चाहता हूँ, वापस से वो हट गई। अब यहाँ पर मैं एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ आपको बताना चाहता हूँ। जब भी आप वोकल मिक्स करते हैं तो आप कहते हैं मैंने तो यूट्यूब से देखकर एग्जैक्ट वही किया है, लो काट दिए और कंप्रेशन भी लगा दिया, ऑटो ट्यून भी लगा दिया और सैचुरेशन कर दी, फिर कोई नए प्लगइन आ रहे थे, फ्री वाले प्लगइन भी आ रहे थे, पेड भी थे, वो भी मैंने कहीं से अरेंज करके ये आर एक्स सेवन और आइसोटोप के और ये वो बहुत सारे मैंने प्रीसेट्स लगा दिए, वेव्स का नया प्लगइन आया है वोकल mixing का, वो भी लगा दिया। क्यों मेरी अच्छी mixing नहीं हो रही है स्पेशली vocals की? उसका एक ही एकमात्र ही रीज़न है, मैनुअल वोकल ट्यूनिंग। आपको सबसे पहले सबसे पहले अगर आप एफ एल स्टूडियो यूज़ करते हैं, न्यूटोन यूज़ कर सकते हैं। अगर आपका हाथ मेलोडाइन पे सेट है तो आप मेलोडाइन कर सकते हैं। अगर आप लॉजिक प्रो के अंदर है तो फ्लेक्स पिच यूज़ कर सकते हैं। जब भी मैं अपने इंस्टीट्यूट में लॉजिक प्रो यूज़ कर रहा होता हूँ तो मैं मेलोडाइन की तरफ नहीं जाता, क्योंकि उसके अंदर फ्लेक्स पिच है, वो काफ़ी मेरा काफ़ी सालों से उसके ऊपर हाथ सेट है। जब मैं एफ एल स्टूडियो यूज़ कर रहा हूँ, छोटा मोटा करना हो तो न्यूटोन खोल लेता हूँ, नहीं तो क्यूबेस की वजह से वो जो पिच एंड वॉप की वजह से मेरा हाथ सेट है तो यहाँ पर मैं मेलोडाइन यूज़ कर लेता हूँ। One is the same thing, आप किसी के अंदर भी approach कर सकते हैं वोकल ट्यूनिंग को। बहुत ज़्यादा आवश्यक है, याद रखिए। सबसे पहले मेरे पास मेलोडाइन जैसा कोई भी न्यूटोन जैसा फ्लेक्स पिच जैसा मैनुअल ट्यूनिंग वाला होगा। सेकंड नंबर पर ऑटो ट्यून होगा, जिसमें मैं सटल सी स्पीड दूंगा ऑटो ट्यून की। वो ऑटो ट्यून सुनते सुनते ही मैं साथ साथ पहले नंबर पे उसे मैनुअली ट्यून करता जा रहा हूँ, राइट। बहुत सिंपल, बहुत ईजी। उसके बाद वही सिंपल आगे मैं approach करता जाऊंगा।
ओवरऑल गाने के दौरान जब भी आप मिक्स कर रहे हैं, जिसके ऊपर इफेक्ट लगा रहे हैं, आप मास्किंग देख रहे हैं। मास्किंग अनमास्किंग क्या चीज़ है कि वो मैं किसी दिन आपको, मैं पर्सनली अनमास्किंग कैसे करता हूँ, मैं प्रो क्यू थ्री यूज़ करता हूँ उसके लिए, उसके लिए ऊपर मैंने पहले भी lecture बनाया था, आगे भी मैं बनाऊँगा। तो एक की साउंड दूसरे के ऊपर जब इंटरफेयर कर रही है एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी, तो मैं कैसे डाउन कर रहा हूँ, फिर वो किक और स्नेयर की तरफ मैं बाद में जाऊँगा, उन्हें साइड चेन करूँगा, थोड़ा सा अगर मुझे कंप्रेस करना है तो वो करूँगा। जब मैं ओवरऑल जो भी ये चीज़ कर रहा हूँ, मास्टरिंग के दौरान हमेशा मैं देखूंगा कि अच्छा हेल्दी
ਮੀਂਹ ਵਾਂਗੂ ਵਰਿਆ।
हेडरूम होना चाहिए। माइनस फाइव यहाँ पर अभी मुझे दिख रहा है, राइट। ये क्यों है? ताकि कोई भी अनवांटेड डिस्टॉर्शन नहीं आनी चाहिए किसी ऐसी चीज़ की वजह से जो मैंने नहीं सोची थी, राइट। Asha karta hun इसी तरह से हमने जस्ट स्टार्ट किया है, इन चीज़ों को लेकर आप approach अपनी इस तरह से रखेंगे। आने वाले और लेक्चर्स में बात करूंगा किस तरह से हम आगे आगे एक एक चीज़ को मिक्स करते जाएंगे। Asha karta hun आपको कुछ सीखने को मिला होगा। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और मेरी ईपी आने वाली है पहली दिसंबर को, वो भी ज़रूर सुनिएगा। चार उसके अंदर गाने हैं, अगर उसके ऊपर अच्छे व्यूज़ आ गए तो डेफिनेटली उसकी भी mixing प्रोडक्शन किस तरह से हुई है वो सब भी हम किसी ना किसी lecture में डेफिनेटली discuss करेंगे। मिलते हैं किसी और lecture में, तब तक के लिए Dev next level signing out. नमस्ते।
Next level.